आज हम लोग chapter 10 आपका menstruation उसके exercise 10.3 पढ़ने वाले हैं first question है find the area of rectangle whose sides are area find करना है rectangle का जिसके हमें land or red दे रखा है देखिए अभी जो last exercise हमने की थी exercise 10.1 तो उसमें हमने सब का perimeter find किया था अब यह समें area आएगा आपका तो area of rectangle आपको पता है length into breadth होता है ठीक है यह आपका formula होता है length हमारी होगी 3 cm और breadth हो गई 4 cm तो area of rectangle आपका 12 cm square आपका area की unit में square आता है एक centimeter इसका एक centimeter इसका unit में square लग जाता है ठीक है इससे पता चल जाता है कि यह area है and unit is very important to write यहां रखिए आप लोग unit लिखना बहुत ज़रूरी है next इसका इसमें भी area of rectangle ही 242 meter है unit इसकी तो meter square ठीक है simply formula report कर रहे हैं इस सब में area of rectangle ही निकालना है यह फ्रेक्टर में length into breadth रहे है आपकी 2 km और breadth है 3 km तो यह जाएगी 6 km square next है 2 meter और 70 cm दे रखिए को length दे रखिए है 2 meter और breadth दे रखिए है 70 cm तो हमें क्या चाहिए कि हम इसको भी या तो इसको भी centimeter में कर लें या तो इसे भी meter में convert कर लें same unit होनी चाहिए तो हम इसको कर लेते हैं change एक cm में 100 cm होते हैं एक cm में 100 cm होते हैं एक मीटर में 100 cm होते हैं ठीक है अब meter से cm में करेंगे तो multiply करेंगे 100 से लेकर हमें cm को meter में करना है तो हम क्या करेंगे डिवाइट करेंगे 100 से तो यह मीटर में हो जाएगा यह हो गया आपका ब्रेट आजाएगी 0.7 meter अब formula लगाईए area of rectangle हो जाएगा length into breadth length head to breadth 0.7 यह हो गया आपका 1.4 meter square ठीक है next question है find the area of the squares whose sides are अब इस question में क्या है कि हमें area of square find करना है area of square का formula put करीए area of square is world of app का side into side या फिर side का square यह के बात है तो 10 दे रखी है side 10 into 10 यह हो गया आपका 100 cm square ठीक है area of square इसमें भी area of square है side into side होता है formula 14 into 14 square के इसमें बाता है 196 ठीक है same यही question है very simple है यह तो इसे formula put करना है side into side 5 into 5 25 cm square next question है the length and the breadth of 3 rectangles as given as blue length and the breadth of rectangles यह हमें दे रखी है हमें क्या find करना है area तो area of rectangle आपको होता है length into breadth length given है 9 meter और breadth है 6 meter 54 meter square आपका area आजाएगा और इसमें भी आपको area ही find करना है area of rectangle length है 17 breadth है 3 17 3 is a 51 meter square तीनों पार्ट में हमें area of rectangle ही find करना है area of rectangle is equal to 4 into 14 range यह लेंद रखी है by 6 meters square आपको आपका question number 4 है the area of a rectangular garden 50 meter is long 300 square meter find the width of the garden गार्डन की हमें bit find करनी है जिसमें हमें जो है length दे रहा है और इसका area दे राखा है हमें bit find deed को हमें bit fine करनी है यानि bed area of area और डराव का formula दैप किए area given हमारे पास area of rectangular garden मॉसको फेटांग ना लेंद इंटू प्रैट एरिया कितना है 300 स्कॉयर मीटर है तो एरिया की जगा हमने एरिया लिख दिया लेंद हमारे पास है 50 ब्रैट्थ हमें फाइंड करनी है बी लिख लीजे जो मल्टिप्लाई में है वह साइड जब चेंज करेंगे प्रैट से लेफ्ट या लेफ्ट या वह हमारे डिवाइड में आ जाएगा इधर प्रैट रह गया इसको डिवाइड कर दो यह जाएगी 60 तो प्रैट आई है आपकी 60 मीटर ठीक है न देखिए थोड़ा सा यहां 50 था यह मैंने 5 कर दिया इसको 50 है तो यह कितनी आ जाएगी 6 आ जाएगी 6 मीटर आएगी यह 50 था अगय? 6 मीटर आ जाएगी अपकी ब्रैट नेक्स है इसकोस्त निकालनी है ताइलिंग की एक रेक्टेंगूलर प्लॉट है जिसमें इतना प्लॉट की हमें लैंट और विर्ट दे रखी है सबसे पहले एरिया निकालेगी सेक्टेंगूलर प्लॉट का एरिया ओफ एक्टेंगूलर प्लॉट लैंज इंटू प्रै लैंज इतनी है फाइफ हंड्रेड इंटू तो हंड्रेड यह आगे अपका एक लाख मीटर स्क्वाइर ठीक है क्या हमें इसकी कोस्ट निकालनी है कोस्ट ओफ टाइलिंग कितने रुपे से निकालनी है हमें हमें निकालनी है एक पर हंड्रेड स्क्वाइर मीटर पर हंड्रेड स्क्वाइर मीटर से हमें निकालनी है देखिए तो यहाँ मारा एरिया था ठीके 8 पर हंडेर से निकाले ही यानि 8 पर हंडेर ऐसे 8 से मेल्टिपलाई और 100 पर हंडेर तो इसलिए हंडेर से डवाइल कैंसे बल्टिपलाई करें कितना आ जाएगा 8000 तो कोस्ट कितनी आ गई उसकी 8,000 और यह हो जाएगा आपका answer देखो 8 पर 100 स्कुर मीटर से इसकी cost निकाल ली थी तो 8 पर 100 0 कैंसल हो जाएगे और मटिपाएगा कि या जाएगा आपका 8,000 रुपीज Question No.6 है इस टेबिल टॉप मेजर लेंग दे रखी है, प्रेट दे रखी है हमें उसका एड़ा निकालना है स्कुर मीटर में मीटर में निकालना है, ठीके? एड़ा ओफ rectangle length into breadth length यह रखी है हमें 2 meter breadth कितनी है हमएपा 1 meter 50 cm 1 meter 50 cm को हम देखी कैसे लिख सकते हैं 1.50 लिख सकते हैं, sorry जोड़ी, 1.50 meter, यानि 1 meter 50 centimeter हो जाएगा यह है, तो इसकी जगह आजाएगा आपका 1.50, 50 नहीं पड़ते हैं, 1.50, 60 नहीं पड़ते हैं, 50 थीक है, तो यह आजाएगा 3, area आजाएगा, 3 meter, 3 square meter आजाएगा आपका area, नेक्स्ट है कोशन ए रूम इस फोर मीटर लॉंग और फिप्टी सेंटीमीटर वाइड एक रूम है जिसकी लंबाई चार मीटर है और एतनी फिटते हैं तो हावनी स्कॉरी मीटर अफ कार्पेट अने टू कवर दा फ्लोर रूम कितने स्कॉरी मीटर में उसका कार्पेट लग लैंद कितनी है फूर वरेट कितनी जाई यह सेंटीमीटर है तो 3.50 तो यह आजाएगा आपका 14.0 means 14 मीटर स्कॉरर एरिया कितना आपका 14 ठीक है तो यानि कितना स्कॉरी मीटर चाहिएगा 14 स्कॉरी मीटर 14.0 का मतलब सिर्फ 14 मीटर स्कॉरर आपका हो गया यह एरिया ठीक है ना नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर 8 आपका 14.0 का यह एक फ्लोर है जोके इतना लॉंग है लेंथ इतनी है और बिट है 4 मीटर स्कॉर कार्पिट ऑफ साइड 3 मीटर इस एड़ान्ट है अच्छा हमें उतना अब फांड करना है जितना के जितने पे गार्पिट नहीं मिच्छा हुआ है ठीकिए ना देखो एक तो मतलब यह है कि इतना rectangular होगा फिर एक square वाला है जिसकी side हमें दे रहे है तो पहले हम rectangle का area fine करेंगे फिर हम एक square का area fine करेंगे ठीक है फिर उसमें से हम minus कर देंगे तब हमारे पास वो area आ जाएगा जो carpet नहीं बिच्छा है जिस पे ठीक है देखो तो पहले तो हमे इसमें area of floor fine करना होगा area of floor 5 meter है और यह width है इसकी 4 meter यह आगए आपका 20 meter square आप हम निकालेंगे square carpet का area of square carpet area of square side into side होता है side square होता है square का area का formula 3 meter है हमाई पार 3 into 3 9 meter square अब हमें क्या निकालना है उसका area निकालना है that floor not carpeted area of floor that is not carpeted हरा तो क्या करेंगे area of floor मैंसे area of square carpet का माइनस कर दो यह कितना है 20 और यह है आपका 9 कितना हो जाएका 11 meter square हमें यही find करना था कि कितने area पे carpet नहीं इचा है है ठीक है next question है five square floor bags है जिसकी side हमें दे लिए कि square है यहाना हमें square का बात कर रहे है side दे लिए 1 meter आच्दक और पीस of land एक और land उस land पे खोड़ा गया है कितना जिसकी land है five meter long four meter wide what is the area of the remaining part अच्छा अब कितना remaining part बच्चा उसको निकालना है पहलो तो देख को square floor better उसका निकालेंगी area area of flower square bed side into side यानि कितनी तरी के side one one square meter हो गया है ना फिर देखिए area of land area of land निकालो अच्छा नहीं area of land निकालने से पहले हमारे पास यह हमने जो निकाला है यह एक side का निकाला है लेकिन हमारे पास five square floor beds है तो अभी हमें five square का भी निकाल लो area of five square beds five square floor beds का निकालेंगे तो side कितनी है हमारे पास one yoga आपका five meter square ठीक है ना अब निकालने हम area of land length कितनी है five breath है four तो five into four yoga आपकी twenty square meter अब हमें निकालना है remaining part जो के area हमें remaining part का निकालना है तो remaining part का कैसे निकालेंगे area of remaining part of land जो हमारा five square bed floor bed था उस मैंसे area बाकी जो piece था land का उसको minus कर देंगे इसको sorry area of land मैंसे जो हमारा five floor bed square का bed था उसको minus कर देंगे है ना तो यह कितना area of land twenty floor bed five square bed कितना है five remaining part का area कितना जाएगा fifteen square meter next question देखिए by splitting the following figure into rectangles find their areas in यह सारी measurement दे रही है यह stand diameter में है देखो यह जो picture हमें figure दे रही है इसको हमें इस तरहार से rectangles में spread करना है और फिर हमें सबका area find करना है देखिए हम इसको कैसे कर सकते है अभी हम अगर हम इसे पूरा कर देंगे तो देखो यह कितनी हो जाएगी पूरी पूरी लाहन इसको फोर है यहां तक यह इसको देखो इसको इससे कर देते हैं और देखो यह तो अब हम इसका area इसका एरिया और इसका एरिया फाइंड कर लेंगे ना एक तो तीन और फिर एक इसका एरिया ये चार पिक्चर का एरिया फाइंड कर लेंगे ना तो हमें टोटल एरिया इनका निकल जाएगा तो ये पूरे फिकर का आ जाएगा देखो ये फोर है ये बन है ये थिरी है ये आ सब्सक्राइब करें लिए अब है कि दिमातर लवा कि झाल कुछ जरो कई और इस आब कि आपकाे यह दिये निकाल तो दे आप देर का देकल आपकाग То 좀. अब हम बातए हैं यह इसको बनका आपका एंक है उसको और आपका ब मैं दो कउन проблема है यह तक हम सी यह प्लारा है इससे जाना असानी हो जाएगे सबसे पहले हम इनके failure करते है कि एब सब्सबसे पहले हम निकाल झाला है। एड लेजुन का area region और डी रिजन फॉर्मुलियर सबको पता है length into bread Rectangle क्यूंकि हमने통े rectangle के तिक बैरे डी इसकी length 3 है, इसकी length 3 है, 3 into 3, एक तरीके से square हो गया, लेकिन हमें rectangle में ही करना है, तो इसलिए हम नहीं कहेंगे कि ये square हुआ, ठीक है, square है, लेकिन rectangle भी है, की तरह हम इसको करेंगे, योगो कि आपका 9 cm में unit हमें given है, question में 9 cm square, ठीक है, अभी हमें सब का total भी करना होगा, चारो figure का निकाल कर, अब देखिए, अब हम कर रहे हैं, इसका pink का, pink region का area of pink region, देखो, ये कितना है आपका, 2, और ये पूरा 4 हो रहा था, ये इतना हो जाएगा अब ये 3, क्योंकि अभी हमने कर रहा ना, ये 3 है, ये भी 3 होगा, यानि ये हो गया होगा 1, तो इसका कितना हो अब देखिए, अब निकालते हैं हम area, area of brown region, brown region का देखिए, ये लेंध है आपकी, और ये 2 और ये 1, मतलब ये 3 और ये भी 3, 3 इंटू 3, ये और ये आपका 9 cm square, ओके, अब हमारे लेगा है green का, area of green region, green region का निकालो, ये लेंध 4 है, प्रेट कितनी है, 2, 4 इंटू 2, 8 cm square, चारो figure का, जो हमने 4 figure spread की है, चारो figure का हमारे पास area आ गया है, अब हम total इसका कर दो, total area, सबको add कर लिए, 9, 2, 9, 8, 9 plus 2 plus 9 plus 8, कितना हुआ ये, 28 cm square, ये आपका final answer है, ओके, इसी तरीके से, बिलकुर इसी तरीके से, जो हमें इस वाली picture को भी spread करना है, rectangles में और total area सबका find करना है, देखिए, इसको मैंने ऐसे कर लेती हूँ, एक ये बनेगा rectangle, और आपका एक, एक rectangle, एक ही है और एक ही, तीनों का find करेंगे area, तो हम तीनों को total करेंगे हमारा final आ जाएगा, देखिए, इसको मैं red region मानती हूँ, इसको pink और ये आपका green region, अब हम area इसका find कर लेते हैं, देखिए, सबसे पहले हम find करते है area pink region का, area of pink region, देखिए, ये land हमारे पास 3 है, rate कितनी है, 1, 3 into 1 ये आपका 3 cm square, अब करेंगे area, red region का, अब करेंगे area, रेड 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 का, तो ये वाली थेड है, तो ये वाली भी थेड होगी और ये ब्रेड कितनी है, ये आपके पास 2 है, लेकिन हमें, रेड का निकालना है ये बूरा, तो ये वाली थेड है, तो ये वाली भी थेड होगी और ये ब्रेड कितनी है, 1, तो 3 into 1 ये भी आपकी थेड आया है, तीनों को total कर देंगे तो final आजाएगा, total area, 3 plus 3 plus 3, ये आपका total area, find कर लिया हमें, question number 11 में भी same यही है, हमें इन रिगर को भी rectangle में split करना है और area, find करना है, तो इस picture को भी मैं, और इसे green माल लेते हैं, तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं area of red region, area of red region, rent into bread, अब red का देखो आप, ये total कितनी है, 10 नंबाई है और 2 इसकी bread, 10 into 2, 20 cm इसको है, इसमें ते रखाता है कि हमें ये सारी उने cm में हैं, अब निकाल लेंगे green का, area of green region, ये देखिए, ये 12 थी पूरी लेकर अभी ये इसमें हो गया है, तो ये वाली लेंगे 10 into 2, ये भी 20 दियाया है, total area क्या हो जाएगा, पॉर्ण को आयर कर दिया, simple, 20 प्लस 20, 40 cm square, इस कुशन का ही बी पार्ट है, सारी साइड्स हमें 777 दे रही है, rectangle में split करना है, एक rectangle तो ये हो गया, अब बचा क्या, एक पार्ट ये बच रहा है, और एक पार्ट ये बच रहा है, अभी हम इसको अलग निकाल के रख देते हैं, ये बच रहा है, ये बच रहा है, ये वाला पार्ट, पीच में gap करके, एक आपका ये बच रहा है, ऐसा ही है, अगर मैं इसको, अब देखिए हमें rectangle में split करना था, लेकिन, ये square हो रहा है, तो हम इसको जैसे कि मैं इसको एक चलिके से जोड़ दूँ, तो ये ऐसे भी कल सकते हैं, इसको अगर ऐसे जोड़ दिया जाए, ऐसे करके, तो ये भी 7 है, ये भी 7 है, ये भी 7 है, ऐसे कर दिया हमें, ये जो दो अलग-अलग blocks थे, square blocks थे, मैंने इनको मिला दिया और ऐसे बना दिया, अब तो ये रखते ही बन गया, अब इसका area find कर लें, और इसका area find कर लें, ये वाली picture, तो हमारे पास total area आ जाएगा, ठीक है ने, अब देखिए, सबसे पहले हम इसका area find कर रहे हैं, ऐसे area of blue region, area of blue region, देखो, length कितनी है, देखो ये 7, क्योंकि एक block आ रहा था ये, एक block आ रहा था ये, ये और एक ये, 7, 7, 7, length कितनी हो रही है, 7, 7, 7 यानि 21, और bread कितनी हो रही है, 7, 147 cm2, 147 cm2, इसका हुआ, अब इसका निकाल लेते हैं, क्योंकि ये जो था, हमें ऐसे अलग अलग लेका, फिर हमने इसको मिलाती है, ये भी एक area रही है, area of shaded portion, area of shaded region, देखो, length कितनी है इसकी 7 और 7 यानि 14, breadth कितनी है इसकी 7, 98 cm2, total area find कर लेंगे, add कर लो सबको, total area कितना हो रहेगा आकर, 147 plus 98, ये रहेगा आकर, 245 cm2, ये आपका, final answer है, ठीक है ना, next है, इसी question का इसमें भी, split करना है, देखो, ये मैंने इसको मिला दिया, एक rectangle ये बनेगा आपका, और एक rectangle ये वाला बनेगा आपका, ठीक है ना, इसे red ले ले लेते हैं, और इसे green region, आप solve करो, area of, बहुत simple question है, बस जादा से जादा, प्रैक्टिस करके, और अच्छे से समझ के करें, आप लोग तो very easy आई है, area of red region निकाली है, दोको length कितनी है, इसकी 4, और breadth है आपकी 1, ये आपकी 4 cm2, से 5 cm2, अउसी आपकी 1, ये और ये, बहुत लेंद्ध कितनी है, 5, और breadth है आपकी 1, 5 cm2, ये और ये, और ये, तोटा ले ये के हो जाएगा आपका, दौरों को red और green region को plus कर दें 4 plus 5 9 cm square यह आपका final answer है तो इस exercise का last question है आपका how many ties whose length and breadth विल बीटी तो फित इन रेक्टेंगुलर रिजन में fit होने के लिए कितने उनका एडिया निकालेंगे अच्छा है whose length and breadth और रेस्पेक्टिवली और रेक्टेंगुलर रेजन का जो लेंद और ब्रेट हमें दे रहा है अब जो टाइल है उसका भी length और breadth हमें निकालना पड़ेगा area of area of one tile लिख सकते है लेंद है इसकी 12 प्रेट है 5 यागे आपका 60 cm is square ठीक है अब इसके अंदर देखो हमें जो है number of tiles निकालना है यह हमने एक tile का निकाला है क्योंकि इतमें एक tile की यह given है length और breadth तो यह हमने जब एक tile का निकाला है तो अब हमें find क्या करना है how many tiles हमें number of tiles find करने है तो number of tiles find करेंगे इसको इससे divide करके number of tiles find करने के लिए क्या करेंगे area जो आया है हमारा और उसको जो हमारा एक tile करिया है उसे इसको डिवाइड कर देंगे area of rectangular region डिवाइड कर देंगे आपका area of one tile area of one tile ठीक है देखो यह आय था आपका 14400 और यह है आपका 60 इसको डिवाइड करके आएगा आपका 240 tiles तो number of tiles आएगे आपके 240 ठीक है क्योंकि हमें number of tiles find करने थे ना पहले हमने एक tile की निकाले फिर हमने 60 choose का area आ रहा था तो दौनों को डिवाइड कर दिया तब हमने उसे number of tiles पता चल दाएगे कि कितने इसका second part है पहले area of rectangular region find कर दो इसका rectangular region का area आ जाएगा पहले 70 into 36 land है और यह आपकी path है यह आ जाएगा आपका अब area of one tile अभी हमने निकाला था area of one tile कितना आया था आपका 60 cm square यह ही है जो अभी अभी उपर किया आना है यह वाला अब number of tiles इसमें find करने है number of tiles निकालेंगे तो इसको इससे divide कर दीजिए यह जाएगा आपका 42 tiles तो इसमें पूछाता कितने tiles की जरूरत होगी इसमें 240 tiles की और इसमें 42 tiles पेड़ेंगे तो यह आपका pensionation chapter complete हो चुका है आप लोग इसकी बहुत अच्छे से practice कर लिजेगा questions को solve करें formula को अच्छे से देख लें कोई मुश्किल नहीं है very simple है यह और बस question अच्छे से करने की जरूरत है calculation mistake ना करें okay आप लोगों को अगर अच्छे से समझ में आया हो तो हमारी वीडियो को like कीजिए share कीजिए और subscribe कीजिए thank you झाल